नमस्कार दोस्तों, मेरे YouTube channel Indian recipes with Seema में आपका स्वागत है। यदि आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए और मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, आज हम मूंगफली, नारियल और दही की बहुत ही स्पेशल चटनी बनाने जा रहे हैं। आप इसे घर में जरूर ट्राई करें। इसको बनाने का मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताने जा रही हूँ, तो चलिए शुरू करते हैं।
मूंगफली नारियल की चटनी बनाने के लिए एक कप मूंगफली, आधा कप कच्चा नारियल, हरी धनिया, दो लहसुन, हरी मिर्च स्वादानुसार, 15 से 20 कढ़ी पत्ता, दही करीब 30 एम एल बिल्कुल फ्रेश दही लिया है, रिफाइंड ऑयल 10 से 15 M L, half teaspoon mustard seeds, एक चुटकी हींग, नमक स्वादानुसार, आधा गिलास पानी। मूंगफली को अब रोस्ट करना है। इसके लिए गैस को मीडियम फ्लेम पे रखें और इन्हें रोस्ट करें करीब दो से तीन मिनट के लिए। मूंगफली को आप इस तरीके से रोस्ट करें। मूंगफली को रोस्ट करके हम चटनी बनाते हैं तो अच्छा टेस्ट आता है चटनी में। ये देखिए धीरे धीरे रोस्ट हो रही हैं। दो से तीन मिनट में ये अच्छे से रोस्ट हो गई हैं। ये देखिए इनका कलर भी चेंज हो गया है। इसे थोड़ी देर ठंडा होने दें, फिर इस तरह से सभी के छिलके निकाल लें आप। मूंगफली के छिलके हटा दें, उसके बाद ही यूज़ करें आप। छिलके हटाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि इसके कारण से चटनी कड़वी लगने लगती है। इसे मिक्सर में डालें, कच्चा नारियल को मिक्सर में डालें। यदि आपके पास कच्चा नारियल नहीं है तो आप सूखे नारियल को 10 से 15 मिनट के लिए पानी में भिगोकर भी यूज़ कर सकते हैं। हरी धनिया ऐड कर दिया है, लहसुन को छोटे छोटे पीस में काट दिया है और हरी मिर्च, नमक स्वादानुसार ऐड करें। आप चटनी बनाने के लिए फ्रेश दही का ही यूज़ करें। दही डालने से ये बहुत ही अच्छा टेस्टी बनती है चटनी। आप दही की जगह नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। मिक्सर में थोड़ा पानी ऐड करें, पीसने में दिक्कत नहीं होगी। अब इसे पीसना है, इसका ढक्कन बंद करें और इसे पीसें आप। इसमें थोड़ा पानी और ऐड करें और पीसें इसे। ये देखिए इस तरह पीसें। इसमें अभी थोड़ा पानी और ऐड करना है। ध्यान रखें इसमें एकदम से पानी ऐड ना करें, थोड़ा थोड़ा करके ही ऐड करें। इसमें पानी डाला, फिर इसे थोड़ा सा और पीसेंगे। इसे इस तरह से पीस लें आप। ध्यान रखें इसको पीसते टाइम एकदम से पानी ऐड ना करें, स्टार्टिंग में थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालें। यदि आप शुरुआत में पानी डाल देंगे ज़्यादा तो अच्छे से चटनी पिसती नहीं है। इसे निकाल लें। दोस्तों अभी चटनी में तड़का लगाना बाकी है, तो प्लीज़ वीडियो को स्किप मत करिए आप।
आपको इसको गाढ़ा रखना है तो गाढ़ा रखें, यदि पतला खाना चाहते हैं तो इसमें पानी और ऐड कर सकते हैं। ये वैसे थोड़ी पतली चटनी ही अच्छी लगती है। अब चटनी में तड़का लगाना है। तड़का लगाने के लिए आप साबुत लाल मिर्च का यूज़ कर सकते हैं। अब गैस ऑन करें और फ्राई पैन में 10 से 15 एमएल रिफाइंड ऑयल लें और ऑयल को गर्म होने दें। ऑयल गर्म हो गया है, इसमें एक चुटकी हींग डालें, हाफ टेबल स्पून सरसों डालें और इसे चटकने दें अच्छे से। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा चटनी में। सरसों डालना बहुत ज़रूरी होता है। जब सरसों अच्छे से चटक जाए तब इसमें कड़ी पत्ता को बीच से तोड़कर डालें और साबुत लाल मिर्च को भी बीच से ब्रेक करके डालें। ये तड़का तैयार हो गया है। इसे चटनी के ऊपर डाल दें इस तरीके से। ये देखिए कितना अच्छा तड़का बनकर तैयार हुआ है। ये देखिए स्पेशल चटनी बनकर तैयार है। आप इसे पराठा, इडली, डोसा सभी के साथ खा सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।